Hello and welcome dear students. आज हम पढ़ेंगे sunflower की botanical description और sunflower की floral biology के बारे में। Sunflower बिलोंग करता है किंगडम प्लांटे से, इसका ऑर्डर एस्टेरेल्स है, इसकी फैमिली एस्टेरेसी है, इसका जीनस हिलियांथस है। Floral biology. Sunflowers usually tall होते हैं, लंबे होते हैं, ये एनुअल प्लांट्स है, ये ग्रो किए जाते हैं up to height of 50 to 400 centimetre. इनकी स्टम रफ होती है, हेयरी होती है और ये वाइल्ड प्लांट्स में अपर पार्ट में ब्रांचड होते हैं और ये यूजुअली अनब्रांचड होते हैं डोमेस्टिकेटेड कल्टीवार्स में। यानी जो इसका वाइल्ड प्लांट होता है, जो वाइल्ड में पाया जाता है, उनकी स्टम रफ हेयरी होती है और ब्रांचड होती है अपर पार्ट में, लेकिन इनकी जो स्टम है ना वो डोमेस्टिकेटेड कल्टीवार्स में अनब्रांचड होती है। डोमेस्टिकेटेड कल्टीवार्स मीन्स जब हमने वाइल्ड से वो प्लांट लाया sunflower का, वो ग्रो किया अंडर डोमेस्टिकेशन, तो that becomes domesticated cultivar. Okay, the petiolated leaves are often sticky. Petiolated leaves often sticky होते हैं। लोअर लीव्स अपोजिट होते हैं, ऑफन वो हार्ट शेप्ड होते हैं। अपर लीव्स ऑल्टरनेट होते हैं और नैरो होते हैं। Now comes Helios का मतलब होता है सन, एंथोस का मतलब होता है फ्लावर। इसका ओरिजिन मैक्सिको है। Chromosome number X is equivalent to 17। Helios anus two N is equal to two X is equal to 34। इसकी इंपॉर्टेंट वैरायटीज है modern Jwalamukhi, J S seven, M S F H Q, Helianthus inflorescence. ये फैमिली कैरेक्टराइज की जाती है बाय प्रेजेंस ऑफ हेड या capitulum type of inflorescence. Flower जो होते हैं वो बहुत स्मॉल होते हैं साइज में, हेंस ये रिक्वायर्ड होते हैं एज फ्लोरेट्स। सेसाइल होते हैं, ब्रैक्टियोलेट होते हैं, एपिगाइनस होते हैं। डिस्क फ्लोरेट्स यूजुअली कंप्लीट होते हैं। बाइसेक्सुअल है, एक्टिनोमॉर्फिक है, जहाँ पे रे फ्लोरेट्स इनकम्प्लीट होते हैं, पिस्टलेट होते हैं, जाइगोमॉर्फिक होते हैं। कैलेक्स रिड्यूस होता है न्यूमरस हेयरी अपेंडेजेस से, जिन्हें कहते हैं पैपस, जो ओवरी के टॉप पे अरेंज होते हैं।
परसिस्टेंट पैपस एक्ट करता है लाइक पैराशूट और ये हेल्प करता है फ्रूट की डिस्पर्सल में। करोला में पेटल्स पाँच होते हैं, ये गैमोपेटलस होता है, ये शो करता है वेलवेट एस्टिवेशन, रेगुलर होता है, ट्यूबुलर होता है डिस्क फ्लोरेट्स में और इरेगुलर होता है और लिगुलेट होता है रे फ्लोरेट्स में। Now comes androecium. Androecium में पाँच स्टेमन्स पाए जाते हैं, ये एपिपेटलस होते हैं, ये ऑल्टरनेट करते हैं पेटल्स के साथ। स्टेमन जो होता है ये सिंजेनेसिस होता है, यानी कि खाली एंथर जो होता है वो फ्यूज होता है ट्यूब में जो स्टाइल के अराउंड होता है, और फिलामेंट्स जो होते हैं वो फ्री होते हैं। गायनेशियम ओवरी इंफीरियर होती है, यानी वो स्टेमन कार्पल से नीचे होती है, दैट्स ओवरी इंफीरियर। बाइकार्पलरी होती है, सिनकार्पस ओवरी होती है, यूनिलॉक्यूलर होती है और इसमें सिंगल ओव्यूल होता है बेसल प्लेसेंटेशन पे। स्टाइल सिंपल होता है और बिफिड स्टिग्मा होता है।